अगर आप भी पुलीस के और कोट कचहरी के चक्रों से बचना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं नमस्कार आपके साथ मैं राजिश आजम बात करेंगे बारत सरकार के एक ऐसी योजना के बारे में जिसके अंतरगत दूर दराज ग्रामिन शेत्र के लोगों को मुफ्त कानूनी सलाह जो है वो प्रवाइड की जाती है यहां अक्सर यह पाया जाता है कि दूद राज गामिल शेत्रों में जब छोटे-मोटे जगड़े हो जाते हैं चाहे उस जमीन को ले करके हो चाहे आपसी जो है फैमिली के बीच में कोई जगड़ा हो जाता है है ऐसे में लोग जो है अपने नजदी की जो है पुलिस चोकी के जो है चक्कर जो है काटने में लग जाते हैं जिसमें उनका काफी जो है समय और पैसा जो है दोनों बरबाद होता है अब भारत सरकार ने इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक योजना लांच की है जिसक मुफ्त कानूनी सलाह ले सके और चोटे मोटे जगलों को जो है आगे बढ़ाने से पहले आप किसी एक एक्सपोर्ट वकील के साथ बात करके उसकी कानूनी परकरिया जो है वो पूरी जान सके तो आपको जो है निश्चिन तरहने क्या हो सकता है क्योंकि CSE टलीला जो है जो है घर बैठे अपने मोबाइल फोन से जो है वकील के साथ बात कर पाएंगे वकील को अपने मामला जो है बता पाएंगे और, वकील को कानूनी सलाह जो है देगा वो भी free of cost अब इस स्कीन को सबसे पहले अवेल करने के लिए आपको अपने नजदी की कौमन सर्विस सेंटर पर जाना होगा जी आपसे भी जानते हैं कि लगबग भारत के हर पंचायत में सीएसी कौमन सर्विस सेंटर जो है वो काम कर रहे है जिसके अंतरगत सरकार की जो है योजनाय ज बात महलं करती है आपको महां पर जाकर कि आपने के सथी कторने के लिए वो कमफ़ेबल हो चीजर्ड करने के बाद मुवाइल पर करने एक मैसिज आ जाएगा और उस काम बिशुक्ंठ करने के लिए वो वो स्बास Capital К टाइम और डेट के अनुसार आपको वकील कॉल करेगा और आप उनसे कानुमी सलाह ले पाएंगे। इसे सबसे बड़ा लाब गरामिल शेत्र के लोगों को होगा। क्योंकि अक्सर ग्रामिन शेत्र के लोगों से जो है अगर हम बात करें तैसिल आफिसे जो है वह दूर होते हैं वहां उनके पहुंसे दूर होते हैं आगर हम डिस्टिक कोर्स की बात करें उनके जो है उनकी पहुंसे ये भी जो है वो कहीं नहीं बहुत दूर होते हैं और इस क्ञिवर्ष नसे तक कोड़ के चक्र आते की शनी की जिसमें और पैसे दोने की बर्बादी है, अब अगर आप या आपके साथ और आसपास में कोई ऐसे मामले होते ह् आप को आपको जू पूजना को लेकर किया रहा है कमेंट बॉक्स में अपनी राइज जरूर दे और आपका अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं हम आपके उस डाउट को जो है क्लियर करने की कोशिश करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले करना आपका